Welcome students, वार्षिक परीक्षा 2023-24 में कक्षा 9 के विज्ञान विषय का पेपर जो अधिकतर जिलों के अंदर या तो 16 अप्रैल को या 18 अप्रैल को या 24 अप्रैल, 22 अप्रैल, अलग अलग डेट में प्रत्येक ज़िले में ये होने वाला है। लेकिन सभी जिलों के अंदर ये जो साइंस का पेपर मैं आपको सॉल्यूशन करवाने वाला हूँ, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन हुब टू हुब आने वाले हैं। पूरे हंड्रेड परसेंट आएंगे इस बात मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन अधिकतर क्वेश्चन सभी जिला जो सम्मान परीक्षा होती है उसके अंदर हुब टू हुब छप जाते हैं। तो इस पेपर को आप जरूर देख लीजिएगा और पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, अपने दोस्तों तक इसको जरूर पहुंचाइएगा, क्योंकि उनके ज़िले में यदि एग्जाम पेपर होना है तो बहुत ही महत्वपूर्ण ये पेपर है। और यदि आप इसकी pdf प्राप्त करना चाहते हैं, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको इसकी pdf मिल जाएगी। पूरा सॉल्यूशन है, हंड्रेड परसेंटेज सॉल्यूशन के साथ है। देखिए, निम्न प्रश्नों का उत्तर सही विकल्प चयन करके देना है। सबसे पहले आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आते हैं, तो यहाँ दिख रहा है आपको पास्कल किसका मात्रक है, तो दाब का मात्रक होता है द, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। किसी ठोस से सीधी गैस अवस्था प्राप्त करने वाले पदार्थ का कौन सा गुण होता है? ठोस से सीधा गैस में ऊर्ध्वपातन के द्वारा बनता है। कोई आपको पूछ ले कि गैस से ठोस में तो उसको संघनन कहेंगे, और कोई यदि द्रव से गैस का पूछ ले तो उसको वाष्पन कहते हैं, और ठोस से द्रव का पूछ ले उसको गलन कहते हैं। ये चारों ही तरीके हैं। तो सीधा ठोस से गैस है तो यहाँ ऊर्ध्वपातन हो जाएगा, आपका अ राइट आंसर है। धातु का गुण है, धातु का गुण कैसा होता है? ताप और विद्युत की सुचालक होती है, बिल्कुल सही है। चमकीली होती है, ये भी सही है। आघात वर्धनीय है, यानी उसके ऊपर यदि मार पड़ती है तो बढ़ जाती है, ये भी सही है। उपयुक्त सभी सही है, द आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है ऑक्सीजन का प्रतीक क्या है? तो ऑक्सीजन का प्रतीक ओ होता है। रदरफोर्ड का अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग किसकी खोज के लिए उत्तरदायी था? तो ये परमाणु केंद्रक की खोज के लिए उत्तरदायी था। अ यहाँ पर आपका राइट आंसर है। बोरोन की संयोजकता होती है, तो बोरोन की संयोजकता तीन है, और एक और बोरोन के बारे में पूछा जाता है तो वो पांच है, लेकिन यहाँ पर बोरोन की संयोजकता पूछा है जो तीन सही उत्तर है। सजीवों की संरचनात्मक क्रियात्मक इकाई क्या है? तो सजीवों की संरचनात्मक क्रियात्मक इकाई कोशिका है, वह यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। कोशिका का बिजली घर यानी पावर हाउस किसे कहते हैं? तो माइटोकॉन्ड्रिया है, वो कोशिका के अंदर मुख्य होता है, पावर हाउस होता है। द आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। वह संयोजी ऊतक जो अस्थियों की अस्थियों से जोड़ता है क्या कहलाता है? स्नायु कहलाता है। स यहाँ पर आपका राइट आंसर है। अस्थियों को अस्थियों से जोड़ने वाला ऊतक होता है उसको स्नायु कहते हैं। अगला है पादपों में फ्लोएम ऊतक का क्या कार्य है? तो एक खाद्य संवहन यानी खाना पहुंचाने का काम करता है। स यहाँ पर आपका राइट आंसर है। किसी गतिशील वस्तु के द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को क्या कहा जाएगा? उसको संवेग कहेंगे। और यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये बहुत सारे क्वेश्चन है जो वेरी इंपॉर्टेंट है और हुब टू हुब सभी पेपर्स में छपने वाले हैं।
अगला है पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षणीय त्वरण का मान ग्राम में कितना होता है? तो 9.8 मीटर सेकेंड स्क्वायर इसका मान होता है। स्वतंत्रता पूर्वक गिरती हुई वस्तु की गतिज ऊर्जा का मान नियत रहता है, यानी फिक्स रहता है, बढ़ता घटता नहीं है। अ यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। बारह और तेरह दोनों में अ, अ सही उत्तर होगा। कार्य करने की दर का मात्रक क्या है? तो कार्य करने की दर का मात्रक जूल है। ध्वनि की चाल अधिकतम किसमें होती है? तो अधिकतम होती है आपको पता होगा ठोस में, और यहाँ पर इसमें से ठोस कौन सा इस्पात है, तो द आपका राइट आंसर हो जाएगा इसमें। ध्वनि का तारत्व निर्भर करता है आवृत्ति पर, ठीक है, अ आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो श्वेत क्रांति का संबंध दूध से है। और खरीफ की फसल है तो उपयुक्त सभी बाजरा, मूंग, मक्का, ये सभी खरीफ की फसलें हैं। द यहाँ पर आपका राइट आंसर है। तो इस तरह से आपके 18 क्वेश्चन है वो ऑब्जेक्टिव टाइप के आए हैं। उसके बाद में अब रिक्त स्थान वाले क्वेश्चन है उसको भी मैं हल करवाऊंगा। वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन पेपर है। आप नाइन्थ पास करने के बाद कक्षा टेंथ में आने वाले हैं, उसकी तैयारी भी हम बिल्कुल जैसे ही आपकी 30 अप्रैल तक परीक्षाएं समाप्त होगी उसके बाद में 1 मई से ही इस कक्षा 10 की तैयारी भी शुरू कर देंगे। तो इसके लिए भी आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। अगला है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। देखिए यहाँ पर आया है कोशिका द्रव और केंद्रक दोनों को मिलाकर क्या बन जाता है भाई, क्या कहलाता है? जीव द्रव्य कहलाता है। गति का समीकरण है v बराबर u plus A T है, ठीक है, क्या है? V बराबर u plus A T। क्रिया और प्रतिक्रिया बल समान तथा विपरीत होते हैं, समान होते हैं और एक दूसरे के उल्टे भी होते हैं, विपरीत होते हैं। द्रव के घनत्व से कम घनत्व की वस्तुएं द्रव पर क्या करेगी? तैरती है। किसी वस्तु पर लगने वाला बल शून्य है तो किया गया कार्य भी शून्य ही होगा, ठीक है। जब बल विस्थापन की दिशा में लगता है तो किया गया कार्य शून्य होता है, विपरीत में लगता है तो उसका कार्य होता है। प्रति सेकंड पूर्ण किए गए दोलनों की संख्या को आवृत्ति कहते हैं। किसी तालाब में पत्थर का टुकड़ा फेंकने पर जल की सतह पर अनुप्रस्थ तरंग होती है, अनुप्रस्थ तरंग बनती है। इस तरह से जो लहरें बनती है ना उसको अनुप्रस्थ तरंग कहते हैं। अगला है आगार व्यावसायिक रूप में तैयार पादप पोषक है, इसका यहाँ पर सही उत्तर आगार है। अंडे और कुक्कुट मांस के उत्पादन को बढ़ाने के लिए कुक्कुट पालन किया जाता है। क्या किया जाता है? मुर्गी पालन, कुक्कुट पालन जिसको कहते हैं, किया जाता है। अब इसके बाद में 10 क्वेश्चन ये आपके आगे अब आए हैं अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, यानी प्रश्नों का उत्तर एक शब्द या एक पंक्ति में ही देना है। कमरे के तापमान कौन सी वस्तु द्रव है? तो पारा और ब्रोमीन ये दो जो धातुएं होती है वो द्रव अवस्था में रहती है। आप पारा लिख सकते हैं, ब्रोमीन कोई भी दोनों में से एक लिख सकते हैं। IUPAC का पूरा नाम होता है international union of pure and applied chemistry, यानी अंतर्राष्ट्रीय शुद्ध एवं अनुप्र-, अनुप्रयुक्त रसायन संघ इसका नाम है हिंदी में। आप इंग्लिश या हिंदी में किसी में भी लिख सकते हैं। अगला है कोशिका की खोज किसने की थी? कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने की थी, आपको लिखना है।
अगला क्वेश्चन आया है, एक ओडोमीटर क्या मापता है? तो चाल और दूरी मापता है। मुक्त पतन क्या है? तो गुरुत्वाकर्षणीय बल के कारण वस्तुओं का पृथ्वी पर गिरना मुक्त पतन कहलाता है। गुरुत्वाकर्षण बल का परिणाम ज्ञात करने का सूत्र आपको लिखना है। गतिज ऊर्जा किसे कहते हैं? वस्तु में गति के कारण उत्पन्न ऊर्जा को गतिज ऊर्जा कहते हैं। शक्ति क्या है? दूसरे को प्रभावित करने की क्षमता शक्ति कहलाती है। सामान्य मनुष्य के कानों के लिए श्रवणता प्रास क्या होती है? बीस हर्ट्ज से लेकर बीस हजार हर्ट्ज। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर परीक्षा के अंदर जरूर आता है। अल्ट्रासोनोग्राफी का एक उपयोग आपको लिखना है। इसके द्वारा शरीर के अंदर के जो भाग है उसको स्पष्ट देखा जा सकता है, उसके ऊपर कोई चोट वगैरह तो उसको महसूस किया जा सकता है। तेल प्रदान करने वाले किसी एक बीज का नाम बताना है। सोयाबीन है, मूंगफली है, सरसों है, रायड़ा है, ये सभी तेल प्रदान करने वाले कोई एक नाम आपको लिखना है। वर्मी कंपोस्ट किस जीव के उपयोग से तैयार की जाती है? केंचुए के उपयोग द्वारा वर्मी कंपोस्ट तैयार होती है। तो ये आपके बारह क्वेश्चन आ गए थे एक एक नंबर के एक पंक्ति वाले उत्तर। अब आपके आते हैं खंड ब। यहाँ पर देखिए चार से अट्ठारह तक ये जो टोटल पंद्रह क्वेश्चन है ये दो दो नंबर के आएंगे और उसमें आपको उत्तर सीमा पचास शब्द है, यानी कम से कम तीन से लेकर पांच लाइन तक आपको यहाँ पर उत्तर लिखना होता है। पदार्थ के कणों की क्या विशेषता होती है, दो नंबर का क्वेश्चन आया है। समांगी और विषमांगी विसरणों में अंतर आपको लिखना है। सी ओ टू के आणविक द्रव्यमान का परिकलन करना है। समस्थानिक के दो उपयोग लिखने हैं। न्यूरॉन का एक नामांकित चित्र बनाना है। एक रेसिंग कार का एक समान त्वरण चार मीटर सेकेंड स्क्वायर माइनस टू है, गति प्रारंभ करने के दस सेकंड पश्चात वह कितनी दूरी तय कर लेगी, यह आपको बताना है। बस की छत पर रखे सामान को रस्सी से क्यों बांधा जाता है, यह आपको लिखना है, दो नंबर का क्वेश्चन है। उत्प्लावकता से आप क्या समझते हैं? ठीक है, पानी के अंदर किसी चीज़ को दबाने पर जो वापस सामने से ऊर्जा लगती है उसको उत्प्लावकता कहते हैं। गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम को क्या महत्व है आपको लिखना है। जब आप साइकिल चलाते हैं तो कौन कौन सी ऊर्जा रूपांतरण होती है वो आपको लिखना है। यांत्रिक ऊर्जा, गतिज ऊर्जा। एक जूल कार्य को परिभाषित आपको करना है। कंसर्ट हॉल की छतें वर्गाकार क्यों होती है, वक्राकार। क्या कारण है कि महिलाओं की आवाज़ पतली और पुरुषों की आवाज़ मोटी होती है, आपको लिखना है। क्योंकि हमारे जो वाक तंत्र होते हैं उसके अंदर इस तरह से ही बना हुआ होता है। अनाज, दाल, फल और सब्जियों से हमें क्या प्राप्त होता है ये लिखना है। विटामिन है, प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, वसा, ये लिखना है। वृत्त पोषक क्या है उदाहरण सहित लिखना है। ये तो दो दो नंबर वाले आपके क्वेश्चन थे। अब इसके आगे आता है खंड स, दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न है। समय सीमा सौ शब्द है, यानी कम से कम आपको आठ से दस लाइन में उत्तर लिखना होता है। एक लैंप एक हजार जूल विद्युत ऊर्जा दस सेकंड में क्या करता है, उसकी शक्ति कितनी है, खर्च करता है उसकी शक्ति कितनी है। किसी वस्तु पर सात एन पर बल लगता है, बल की दिशा में विस्थापन आठ मीटर है, इस स्थिति में किया गया कार्य कितना होगा ये आपको लिखना है। ध्वनि की प्रबलता और तीव्रता में अंतर बताना है। ध्वनि तरंगों की प्रकृति अनुदैर्घ्य क्यों है ये लिखना है। फसल सुधार के लिए ऐसिक सस्य विज्ञान गुण क्या है ये लिखना है। पौधे अपना पोषक कैसे प्राप्त करते हैं, ये सभी क्वेश्चंस मैं आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि इनके उत्तर बहुत बड़े हैं, तो आपको ये किताब में से अपनी जो भी पासबुक्स वगैरह है उसमें से देखने हैं। उसके बाद में खंड द आता है, देखिए किसी घर में एक महीने में ऊर्जा की ढाई सौ यूनिट व्यय हुई, ये ऊर्जा जूल में कितनी होगी आपको बताना है।
ठीक है, हज़ार से गुणा करोगे तो आ जाएगा। एम द्रव्यमान का एक पिंड एक नियत वेग वी से गतिशील है, पिंड पर कितना कार्य करना चाहिए कि वो विराम अवस्था में आ जाए, दो नंबर का क्वेश्चन। स्थिति ऊर्जा क्या है, दो नंबर का क्वेश्चन। अथवा आप चाहें तो हम कब कहते हैं कार्य किया गया है, एक वाट शक्ति को परिभाषित कीजिए, एक बैटरी बल्ब जलाती है, इस प्रक्रम में होने वाली ऊर्जा परिवर्तन का वर्णन कीजिए। ये लिखिए आप तीन या ये तीन कर सकते हैं, दोनों में से कोई एक करना है। किसी ध्वनि तरंग की तरंग दैर्घ्य से क्या अभिप्राय है, या एक ध्वनि तरंग की आवृत्ति 220 हर्ट्ज है और वेग 400 मीटर 440 मीटर सेकंड, इस तरंग की तरंग दैर्घ्य गणना या पराध्वनि क्या है, ये तीन आप कर सकते हैं अथवा ये तीन आप कर सकते हैं एक साथ अथवा में है। यहाँ पर ये चौबीसवा क्वेश्चन है, यहाँ पर भी ये तीन क्वेश्चन एक साथ करने हैं या ये तीन एक साथ करने हैं। तो इस तरह से ये था आपका विज्ञान का पेपर जो आपके किसी जिले में 18 अप्रैल को, किसी में 22 अप्रैल को, किसी में 24 को, किसी में 29 अप्रैल को अलग अलग डेट में होने वाला है। जब भी हो इसको आप जरूर देखें, बहुत ही मोस्ट क्वेश्चन है, परीक्षा में आपको देखने को मिलेंगे। pdf भी आप टेलीग्राम ग्रुप में प्राप्त कर सकते हैं। पूरा सॉल्यूशन आपको मैंने करवा दिया है। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम। जुड़े रहिए हमारे साथ, कक्षा 10 की तैयारी भी आपको बहुत अच्छे से करवाई जाएगी।